ये आपका आज का संपादकीय पाठ है। और देखिए, संपादकीय पाठ आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाता है। यहाँ से एक सामान्य जानकारी भी आप लोगों को मिलती है। और देखिए, किसी खास टॉपिक पर किसी खास व्यक्ति के अपने विचार होते हैं तो इन्हें आप लोग जरूर पढ़ा करिएगा। कब तक होती रहेगी न्याय में देरी? और देखिए, हमारी न्यायपालिका पर हमेशा सवाल खड़े होते रहते हैं और कहा जाता है कि एक बार अगर न्यायपालिका में आपका केस हो गया तो आपकी पूरी जिंदगी निकल जाती है। आप देखते हैं कि उन्नीस सौ बावन, आप समझ रहे हैं, आज़ादी के बाद के केस अभी तक पेंडिंग में पड़े हुए हैं। उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन के केस अभी तक बने हुए हैं। तो ये सब चिंता के कारण है। कई बार आप लोगों ने इस तरह की बातें सुनी होंगी कि किसी महिला के साथ रेप होता है, उसका केस दर्ज होता है और जब उसका फैसला होता है उसे मरे हुए सात साल गुजर जाते हैं। किसी व्यक्ति को खास, किसी व्यक्ति को झूठे आरोप में फंसा दिया जाता है, उसका जब फैसला आता है तो उसे दस बारह साल वो जेल में काट चुका होता है। इसलिए आलोचना की भी की जाती है। तो जिला अदालतों के राष्ट्रीय सम्मेलन के समापन दिवस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लंबित मुकदमों और न्याय में देरी का उल्लेख का न्यायिक तंत्र की एक गंभीर समस्या को नए सिरे से रेखांकित करने का भी काम किया है। और उन्होंने लंबित मुकदमों को न्यायपालिका के लिए एक बड़ी चुनौती बताते हुए ऐसे मुकदमों के कारण आम आदमी को होने वाली समस्याओं का विस्तार से जो जिक्र किया है उस पर कार्यपालिका न्यायपालिका को तत्काल प्रभाव से ध्यान देना चाहिए। और ऐसा किया जाना इसलिए आवश्यक हो गया है क्योंकि निचली अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक में लंबित मुकदमों की संख्या बढ़ती चली जा रही है। एक आंकड़े के अनुसार ऐसे मुकदमों की संख्या पांच करोड़ तक पहुंच गई है। यह ठीक है कि लंबित मुकदमों के बोझ को कम करने के लिए लोक अदालतें सक्रिय हैं, लेकिन अभी वांछित नतीजे नहीं मिल पा रहे हैं। और यह ठीक नहीं कि स्वतंत्रता के इतने वर्षों बाद भी हमारा न्यायिक तंत्र विकसित और कई विकासशील देशों जैसे जैसा नहीं बन पाया। न्याय में देरी केवल सामाजिक कुंठा की कुंठा ही नहीं बढ़ा रही है, बल्कि विकास के कार्यों पर भी विपरीत असर डाल रही है, क्योंकि अपराध के मामलों की तरह जमीन जमीन जायदाद और कॉरपोरेट जगत के मामले भी अदालतों में लंबित हैं। इस समस्या का भी जिक्र है कि केंद्र सर, केंद्र राज्य सरकारें सबसे बड़े मुकदमेबाज हैं। आखिर इससे खराब बातें और क्या हो सकती हैं कि सरकार सरकारें ही अपने लोगों में से अदालतों में उलझी हैं। और यह अच्छा है कि न्याय में देरी की समस्या से सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ भी अच्छी तरह परिचित हैं। उन्होंने जिला अदालतों के राष्ट्रीय सम्मेलन में यह बताया कि जिला स्तर पर न्यायिक कर्मियों की रिक्तियां अट्ठाईस प्रतिशत और गैर न्यायिक कर्मचारियों की सत्ताईस प्रतिशत हैं। उन्होंने लंबित मामलों को कम करने के लिए गठित एक समिति का जिक्र करते हुए ऐसे मामलों को कम करने के लिए एक कार्य योजना भी रेखांकित की। तीन चरणों वाली इस कार्य योजना के तहत ऐसे उपाय किए जाएंगे जिनसे अदालतें पूरी क्षमता से काम कर सकें और इस कार्य योजना में कुशल न्यायिक अधिकारियों की भर्ती करना और लंबित मुकदमों को हल करना भी शामिल है। यह कार्य योजना प्रभावी तो नजर आती है, लेकिन बात तब बनेगी जब उस पर समय रहते सही ढंग से अमल हो और उसके अनुकूल नतीजे सामने आए। प्रधानमंत्री मोदी ने 2014 में तब सरकार की बागडोर अपने हाथ में ली थी, तब उन्होंने पुराने कानूनों को खत्म करने का वादा किया था और इस वादे पर अमल करते हुए तमाम पुराने और अप्रासंगिक पड़ चुके कानूनों को खत्म भी किया गया है और लेकिन लंबित मुकदमों का बोझ और न्याय में देरी की समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है। अपने देश में निचली अदालतों की जैसी कार्यप्रणाली है वह चिंतित करने वाली है। यह कार्यप्रणाली न्यायिक तंत्र का उपवास ही उठाती है। निचली अदालतें न्यायाधीशों की कमी के साथ ही संसाधनों के अभाव से भी जूझ रही है और इसके कारण भी लोगों को समय पर न्याय नहीं मिल पाता और न्याय में देरी का एक कारण न्यायाधीशों और अधिवक्ताओं के कारण काम करने का तौर तरीका भी है और इसी तौर तरीके के कारण तारीख पर तारीख का सिलसिला कायम है। यह सिलसिला आम आदमी को हतोत्साहित करने वाला है। इस संदर्भ में राष्ट्रपति ने यह बिल्कुल सही कहा है कि अब आम आदमी अदालतों का दरवाजा खटखटाने में घबराता है और इस घबराहट को घबराहट को उन्होंने ब्लैक ब्लैक कोट सिंड्रोम की सी जो संज्ञा दी वह बिल्कुल सही है। न्याय में देरी अन्याय ही है। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि न्याय आम आदमी से दूर होता चला जा रहा है। हमारी नीति नियंता यह ध्यान रखें तो बेहतर है कि यह न्यायिक तंत्र पर से लोगों का भरोसा उठा तो यह लोकतंत्र के लिए शुभ नहीं होगा। निसंदेह ऐसा नहीं है कि सामान्य मामलों में ही ऐसा फैसला होने में देरी होती हो, गंभीर मामलों में भी समय पर न्याय नहीं मिल पाता। उदाहरण स्वरूप नेताओं और नौकरशाहों के भ्रष्टाचार के जिन मामलों की सुनवाई प्राथमिकता के आधार पर होनी चाहिए और फैसला जल्द दिया जाना चाहिए, उनमें भी आवश्यकता से अधिक देरी होती है और इसका लाभ उठाकर भ्रष्टाचार के मामलों का सामना कर रहे अथवा जेल भेजे गए नेताओं के समर्थक यह माहौल बनाते हैं कि उन्हें झूठे मामलों में बदल बदले की राजनीति के तहत फंसाया गया। भ्रष्टाचार के आरोपों का सामना कर रहे नेताओं को जब कभी जमानत मिल जाती है तो ऐसे नेता और उनके समर्थक यह विचारित करने लगते हैं कि उन्हें क्लीन चिट, क्या क्लीन चिट मिल गई। दिल्ली के आबकारी घोटाले में गिरफ्तार लोगों को जमानत मिलने के बाद ऐसा ही माहौल बनाया जा रहा है। इन लोगों को जमानत इसलिए मिली क्योंकि उनकी उनके ट्रायल शुरू होने में देरी हो रही थी। एक अन्य का कारण जांच एजेंसियों की ओर से अदालत के समक्ष पुख्ता प्रमाण न रख पाना भी है। यदि आप देखते हैं कि जांच एजेंसियां अपना काम सही तरह से नहीं कर पाएंगी तो फिर राजनीतिक भ्रष्टाचार पर प्रहार नहीं किया जा सकता है। राजनीतिक भ्रष्टाचार की तरह ही महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधियों अपराधों और विशेष रूप से यौन अपराधों के मामले की सुनवाई में भी देरी होती है और कई बार तो ऐसे कुछ मामले हैं कि भी देरी होती है कि जो गंभीर होते हैं और जिन्होंने सारे देश का ध्यान आकर्षित किया है होता है। एक तथ्य भी है कि दिल्ली के बहुचर्चित निर्भया कांड के दोषियों को सजा पर अमल करने में आठ वर्ष का समय लग गया और इसी तरह उन्नाव के एक चर्चित मामले में में अभी तक अंतिम फैसला नहीं हो सका। न्याय में आप देखते हैं कि देरी के कारणों का उल्लेख कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के लोग करते ही रहते हैं, लेकिन इन कारणों का निवारण कैसे हो, इस पर उनमें आम राम राय कायम नहीं हो पा रहा है। और उन्हें न केवल आम राय कायम करनी होगी, बल्कि ऐसी कोई व्यवस्था भी बनानी होगी जिससे न्याय में देरी का की समस्या का प्रभावी तरीके से समाधान हो सके। यदि ऐसा नहीं हो सका तो भ्रष्टाचार और अपराधों पर अंकुश लगाना तो कठिन होगा ही। देश के विकास की गति को आगे बढ़ाना और विकसित भारत के सपने को साकार करना भी मुश्किल होगा। ये आर्टिकल संजय गुप्त के द्वारा लिखा गया है। आप लोग जिला अदालतें देखते हैं, फिर आप लोग हाई कोर्ट देखते हैं, फिर आप लोग सुप्रीम कोर्ट देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट हमारे देश की सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। जंगल में सामाजिक न्याय की पहल, तो आप देखते हैं कि ये हास्य व्यंग कहा कसा जा रहा है। सिंहराज से ने आपात बैठक बुलाई। सभी जानवर गिरते पड़ते पहुंचे। सिंहराज एक ऊंची चट्टान पर चढ़कर गंभीर स्वर में बोले, भाइयों बहनों, देश में लोकतंत्र लागू है तो वह जंगल में भी लागू होगा और उसमें सामाजिक न्याय और आरक्षण का भी ध्यान रखा जाएगा। चीता, ये चीता सिंह ने टोका, महाराज पहेलियां मत बुझाइए, साफ साफ बताइए कि मसला क्या है। सिंहराज नाराजगी से बोले, आप तो कुछ ना बोले क्योंकि सबसे ज्यादा रायता आपने ही फैलाया है। अप्रत्याशित आरोप से तिलमिलाए चीता सिंह बोले, मैंने क्या किया महाराज? सिंहराज ने स्पष्ट किया कि आप जब भी इंसानी बस्ती की ओर जाते हैं तो भी जो भी दिखता है उस पर झपट पड़ते हैं, इसमें मेरा क्या कसूर? मैं घास खा नहीं सकता, जानवर न मिलने पर मैं दो मैं दो पैरों वाले जानवर से काम चलाता हूँ, इसमें कैसी आपत्ति? चीता सिंह ने विरोध दर्ज किया। सिंहराज ने टोका, आप इंसानों को खाइए मगर नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए। और सिंहराज बोल राज सबको शंका का समाधान करते हुए बोले, आज के बाद जो भी जानवर इंसानों को खाएगा सामाजिक न्याय का ध्यान रखेगा। महाराज मैं तो किसी को खाता नहीं, इसलिए यह नियम मुझ पर तो लागू नहीं हो, होगा। ऊंट ने कहा, ये तुम अपनी लंबी गर्दन घुसेड़ कर हर जगह लेटरल एंट्री का लाभ लेते हो, लेकिन जंगली लोकतंत्र का नियम तुम पर भी लागू होगा। तुम मनमाने तरीके से किसी की भी का भी खेत नहीं चल सकते। सिंहराज ने आदेश दिया। मैं तो ना इंसानों को खाता हूँ और ना फल फूल को, इसलिए मैं तो शर्तिया जंगली लोकतंत्र के नियम से मुक्त हूँ। विषैले सांप ने कहा, तो नहीं, नियम सब पर लागू होगा। मैं रोस्टर बनवाए बनवाए दे रहा हूँ तो मैं उसी के हिसाब से सबको डसना होगा। सिंहराज ने फैसला सुनाया। कई जानवरों ने जंगली लोकतंत्र के नियमों से छुटकारा पाने की कोशिश की, लेकिन सिंहराज ने सबको खामोश कर दिया। अंत में पीछे खड़ा गधा बोला, महाराज जंगली लोकतंत्र सच्चे अर्थों में लागू करें। सामाजिक न्याय सबसे पहले राजा के पद पर लागू हो। परिवारवाद उचित नहीं है। राजा की संतान राजा बने या नहीं चलेगा। गधे ने कहा। सभी को सिंहराज के खानदानी राज से पीछा छुड़ाने का पहली बार उपाय नजर आने लगा। जानवर समर्थन से उत्साहित गधे से ने कहा, महाराज मैंने पंचतंत्र पढ़ा है। नागराज, गजराज, व्याघराज और वृषभराज, पक्षीराज आदि का उल्लेख सुना है, मगर कोई गधा आज तक राजा नहीं बना, इसलिए राजा का पद गधों के लिए आरक्षित करना चाहिए।
मानव जरा लोक कथाओं को भी पढ़ लीजिए। कई स्थान पर गर्द गर्धवराज का जिक्र आता है। सुअर गधे की दावेदारी को नकारते हुए बोला, हम सुअर आज तक राजा नहीं बने, इसलिए यह पद सुअरों को मिलना चाहिए। वराह को तो ईश्वर का तीसरा अवतार माना जाता है, ईश्वर को भला सिंहासन की क्या आवश्यकता है। उल्लू सुअर की दावेदारी की हवा निकालते हुए बोला, राजा का पद हम उल्लुओं को मिलना चाहिए। इसका विरोध में बकरा खड़ा हो गया और बोला कि इतिहास गवाह है कि हम बकरों को हमेशा हलाल किया गया और राजा कभी नहीं मिला और इसलिए यह पद हमारे लिए आरक्षित होना चाहिए। कई जानवरों ने तत्काल कहा कि हाँ, बकरे को ही राजा बनना चाहिए। सिंहराज ताड़ गए कि इस सब बकरे को किस लिए राजा बनाना चाहते हैं। उन्होंने सामाजिक न्याय को सही तरह लागू करने का सुझाव देने के लिए नेवला, सांप, बाघ, हिरन, भेड़िया, खरगोश की एक सर्वदलीय बैठक, सर्वदलीय कमेटी बना दी। वह जा, जानते थे कि ये कभी एक मंच पर एकत्रित नहीं हो सकते। यदि एकमत होकर रिपोर्ट दे भी दें तो उसका अध्ययन करने के लिए एक हाई पावर कमेटी बना देंगे और जब तक यह सब होगा तब तक यह दावा किया जाता रहेगा कि सिंह सामाजिक कि सिंह सामा, राज सामाजिक न्याय के प्रति प्रतिबद्ध है। एक तंज कसा जाता है एक तरह से, आप समझ रहे हैं आप लोग। तो अगर आपको नहीं दिलचस्पी है तो आप मत पढ़ा करिएगा। मैं तो कहता हूँ कि इस तरह के जो भी आर्टिकल लिखे जाते हैं जरूर देखा करिए, कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। 2023 में कुल कारों की बिक्री में इलेक्ट्रिक कारों की हिस्सेदारी, ये अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की रिपोर्ट है। विश्व में आप देखिए अठारह पर अठारह परसेंट, मैक्सिको में एक परसेंट, भारत में दो, ब्राजील में तीन, अमेरिका में दस, यूरोपीय संघ में बाईस, ब्रिटेन में चौबीस, जर्मनी में चौबीस, चीन में अड़तीस, स्वीडन में साठ और आप देखिए नॉर्वे में कितनी है, तिरानवे है। इसलिए आप देखते हैं नॉर्वे स्वीडन की स्थिति सबसे अच्छी रहती है हर मामले में। जीवन में शांति, जीवन के अंतिम समय में हर मनुष्य शांति चाहता है। यह शांति उसे वैराग्य अपनाने से ही मिल सकती है। वैराग्य का तात्पर्य अपने मन को काम, क्रोध, लोभ और मोह से दूर करते हुए नियंत्रित करता है, क्योंकि मनुष्य की शांति का केंद्र मन ही है। सनातन धर्म के अनुसार मानव जीवन चार आश्रमों ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास में विभाजित है। ब्रह्मचर्य आश्रम व्यवस्था अर्जित अर्जन करते हुए स्वयं को आगामी जीवन के लिए तैयार कर, करने के लिए होता है और गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत मनुष्य जीवन के नियत क्रम जैसे परिवार का पालन पोषण करता है। वानप्रस्थ में वह जीवन के ऐसे मोड़ पर पहुंच चुका होता है जहां जिम्मेदारियां समाप्त हो चुकी होती हैं और इस स्थिति में वह मानसिक शांति चाहता है। यह शांति उसके मन में पर निर्भर होती है, क्योंकि मन के द्वार द्वारा ही मनुष्य का जीवन नियंत्रित होता है और मनुष्य आँख, कान, नाक, जीभ और आप देखिए त्वचा के द्वार द्वारा ही संसार का अनुभव करता है। ये सब इंद्रियां मन को सूचनाएं पहुंचा पहुंचती हैं और इसके अलावा भूतकाल की यादें भी मन को अशांत करती हैं। इस स्थिति से उबरने का मार्ग केवल वैराग्य है और इसका तात्पर्य है कि ज्ञान इंद्रियों द्वारा प्राप्त सूचनाओं के प्रति उदासीन मनोवृत्ति अपनाना और जिसके द्वारा मनुष्य भोग विलास से बचते हुए काम क्रोध जैसे विकारों से भी मुक्ति पा सकता है। इसके बाद भूतकाल की यादें हैं। आदतों से पीछा छुड़ाने के बार, बारे में प्रयास किया जाना चाहिए। हालांकि पुरानी यादों से पीछा नहीं छुड़ाया जा सकता है, फिर भी हम कोशिश कर सकते हैं कि ये यादें हमारे आज को नकारात्मक रूप से प्रभावित ना कर सकें। यदि हम यह कर सकते हैं तो इसे सच्चा वैराग्य या फिर संन्यास कहा जा सकता है। मन को पुरानी यादों और आदतों इत्यादि से दूर रखने के लिए आप देखते हैं कि यम और नियम को अपनाना चाहिए। ध्यान और प्राणायाम के द्वारा मन को नियंत्रित किया जा सकता है। अच्छा कॉलम लिखा जाता है, देख लिया करिए, पढ़ लिया करिएगा, और पढ़ ही नहीं लिया करिए, कुछ सीखा भी करिएगा उससे। अशांत मणिपुर, देख लीजिए मणिपुर है, इम्फाल इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। इसकी सीमा की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी आप देखिए म्यांमार से लगती है, और राज्यों में किस किस से लगती है ये आप देखिए नागालैंड है, असम है, मिजोरम है। इस तरह का राज्य कोई चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखे करिएगा, क्वेश्चंस पूछा जाता है। देखिए भाई, मणिपुर का राज्य कब बनाया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में, और केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था उन्नीस सौ छप्पन में। और लक्ष्मण आचार्य यहाँ के क्या हैं? गवर्नर, राज्यपाल है, मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह है। विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। बाईस हजार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो मोदी सरकार के लिए गंभीर चिंता का विषय बनना चाहिए कि मणिपुर शांत होने का नाम नहीं ले रहा है और गत दिवस वहां फिर हिंसा भड़क उठी, जिसमें कई लोग मारे गए। नए सिरे से हिंसा भड़कने से हालात और अधिक बिगड़ने की आशंका के चलते राज्य सरकार ने जिस तरह सभी स्कूल बंद करने का निर्णय लिया, उससे यही पता चलता है कि हिंसा पर काबू पाना कठिन होता जा रहा है। इस सीमावर्ती राज्य में रह रहकर हिंसा घटनाएं हिंसक घटनाएं होती ही रहती हैं। इससे शांति बहाली की उम्मीद दम तोड़ती रहती है। मणिपुर को शांत हुए एक वर्ष से अधिक का समय हो गया है और हाल की ये आप देखेंगे कि और हाल की घटनाओं से लगता नहीं कि वहाँ आसानी से शांति कायम आप देखते हैं कि कायम हो सकेगी। चिंताजनक आप देखते हैं कि केवल यह नहीं है, चिंताजनक केवल यह नहीं है कि मैतई और कुकी समुदायों के बीच हिंसक आप देखते हैं कि टकराव समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि आप देखेंगे कि यह भी है कि अब वहाँ कहीं कहीं अधिक घातक हथियारों का उपयोग हो रहा है। बीते दिनों पहले यह चौंकाने वाला तथ्य सामने आया कि वहाँ ड्रोन से हमले हो रहे हैं, फिर रॉकेट हमले की खबरें आई। स्पष्ट है कि हथियारबंद समूह न केवल कहीं अधिक आधुनिक हथियारों से लैस हो रहे हैं, बल्कि वे दुस्साह दुस्साहसी भी हो रहे हैं। और अब आप देखिए, अब तो ऐसा भी लगता है कि उनके दुस्साहस का सामना करने में सुरक्षा बलों को भी मुश्किलों का सामना, मुश्किलें आ रही हैं। यह सामान्य बात नहीं है कि हथियारबंद समूह सुरक्षा बलों से हथियार छीन लेते हैं और जवाबी कार्रवाई से बचने के लिए बंकरों में छिप जाते हैं। आप देखते हैं कि मणिपुर में स्थितियां किस तरह खराब होती जा रही हैं। इससे आप देखते हैं कि इससे भी समझा जा सकता है कि ड्रोन और रॉकेट हमलों के कारण सुरक्षा बलों को हेलीकॉप्टरों हेलीकॉप्टरों के जरिए के जरिए निगरानी करनी पड़ रही है। मणिपुर के हालात यही बताते हैं कि राज्य में शांति स्थापित करने के लिए केंद्र, राज्य सरकार और सुरक्षा बलों को किसी नई रणनीति पर काम करना होगा और इस रणनीति के तहत उन्हें मैतेई और कुकी समुदाय के बीच वैमनस्य खत्म करने के जतन करने होंगे। यह आसान काम नहीं है क्योंकि दोनों समुदाय पूरी तरह बढ़ चुके हैं। स्थिति यह है कि एक दूसरे के इलाके में रहने वाले दोनों समुदायों के लोग वहां से पलायन कर चुके हैं। इन दोनों समुदायों के बीच अविश्वास खत्म करने के साथ ही उपद्रवी तत्वों, विद्रोहियों के दुस्साहस का दमन करना भी आवश्यक है।
इसी क्रम में मणिपुर में म्यांमार से होने वाली घुसपैठ पर भी लगाम लगाने, लगानी होगी और मादक पदार्थों के कारोबार पर भी आप देखिए, चूँकि म्यांमार भी अस्थिरता से जूझ रहा है, इसलिए केंद्र सरकार को कहीं अधिक सजग रहना होगा। यह मानने के अच्छे भले कारण है कि मणिपुर में भारत विरोधी शक्तियाँ भी सक्रिय हैं। यदि मणिपुर अशांत बना रहता है तो भारत सरकार को अपनी एक्ट ईस्ट नीति को आगे बढ़ाने में कठिनाई ही होगी। ये छात्र राजनीति में हिंसा। उच्च शिक्षण संस्थानों में विद्यार्थियों की आवाज़ को मंच देने के लिए छात्र प्रतिनिधियों को मंच दिया जाता है। हर वर्ष नया सत्र शुरू होने के बाद छात्र प्रतिनिधि चुने जाते हैं। ये प्रतिनिधि प्रबंधन प्रबंधन के समक्ष विद्यार्थियों की समस्याओं को रखते हैं। हिमाचल प्रदेश के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में छात्र परिषद का चयन किया जाता है। इन चुनावों में छात्र संगठन भी हिस्सा लेते हैं। पहले प्रत्येक चुनाव के माध्यम से छात्र प्रतिनिधियों का संचयन होता है। इस दौरान छात्र संगठनों में हिंसा तक भी होती है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में हिंसा में मौत तक की घटनाएँ हो चुकी हैं। सरकार ने हिंसा के मद्देनजर प्रत्यक्ष चुनाव पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन छात्र परिषद का चुनाव मनोनयन से किया जाता है और छात्र संगठन चुनाव बहाली की मांग करते हैं। इसके लिए प्रदर्शन तक किए जाते हैं। नए विद्यार्थियों को अपने साथ जोड़ने के लिए छात्र संगठन शिक्षण संस्थानों में सक्रिय रहते हैं। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय व अन्य संस्थानों में छात्र गुटों में भिड़ंत की घटनाएँ अब भी हो रही हैं। शुक्रवार को विश्वविद्यालय परिसर में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने छात्रों की मांग व चुनाव की बहाली के लिए प्रदर्शन किया। इस दौरान उनकी पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी हो गई। यह भी उचित है कि छात्र राजनीति से निकलकर कई नेता प्रदेश की राजनीति में सक्रिय, सत्ता पक्ष व विपक्ष के कई नेता छात्र राजनीति में चमके। नेता छात्र राजनीति की महत्ता को अच्छी तरह समझते हैं। छात्र संगठनों को समझना होगा कि चुनाव के लिए शांतिपूर्ण माहौल आवश्यक है। ऐसा वातावरण बनाया जाना चाहिए जहाँ पर किसी तरह की हिंसा ना हो। जब आप देखिए परिसरों में शांति रहेगी तभी सरकार छात्र संघ चुनाव करवाने का निर्णय ले सकती है। त्वचा बनेगी पारदर्शी। आप देखिए क्या त्वचा को पारदर्शी बनाया जा सकता है? आपको यह सवाल कुछ अजीबो गरीब लग सकता है, लेकिन विज्ञानी सचमुच ऐसा करना चाहते हैं और इस दिशा में उन्हें कुछ सफलता भी मिल रही है। उन्होंने जैविक फेरबदल के जरिए जीवित चूहों के कुछ हिस्सों को पारदर्शी बनाने का करिश्मा दिखाया। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के विज्ञानी जियो ओयू और उनके सहयोगियों ने जैविक दृष्टि से एक ऐसा सुरक्षित डाई विकसित किया कि है जो ऊतकों को पारदर्शी बनाती है और यह ऐसा की जाती है कि इसी तरह की दर तकनीक से अंततः शोधकर्ताओं को शरीर के भीतर कार्यरत अंगों के निरीक्षण में मदद मिलेगी। आगे चलकर इस तकनीक से रक्त निकालने के लिए त्वचा पर नसों को स्पष्ट रूप से देखा जा सकेगा। यह तकनीक कैंसर का प्रारंभिक अवस्था में पता लगाने और उसका उपचार करने में भी सहायता कर सकती है। जब एक विशेष वेव लेंथ का प्रकाश उन सामग्रियों को पार करता है जिनमें अलग अलग और अपवर्तक गुण होते हैं, जो तो यह सभी दिशाओं में बिखर जाता है और जैसे सामग्री आप देखिए अपारदर्शी दिखाई देती है। यह वजह है कि ऊतक और उनके आसपास के तरल पदार्थों की पतली परतें आमतौर पर पारदर्शी नहीं दिखाई देती हैं। और जहां इस तरह की जैविक सामग्री एक ही अपवर्तक सूचकांक साझा करती है, वहीं प्रकाश की किरणें गहरे ऊतकों से प्रतिबिंबित कर सकती हैं और सीमा से बड़ी सफाई से पार हो सकती हैं और इससे चीज़ें स्पष्ट हो जाती हैं। प्रकाश के बिखरने पर ऐसा नहीं हो पाता है। अपारदर्शी ऊतकों में में इसे हासिल किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए एक ऐसे पदार्थ का प्रयोग करना होगा जो विशेष वेवलेंथ के प्रकाश को अवशोषित करता है। शोधकर्ताओं ने पाया कि टार्ट्राजेनिक नामक एक खाद्य सुरक्षित डाई सही रंग के विकास के अनुपात को अवशोषित कर सकता है और इससे शोधकर्ताओं को उसके गाँव के आप आसपास के तरल पदार्थ के अपवर्तक सूचकांक को बदलकर प्रकाश के बिखरने को काफी कम कर सकते हैं। शोधकर्ताओं का दावा है कि यह डाई जीवित जीवों के लिए सुरक्षित है और इसके अलावा आप देखिए यह बहुत सस्ती और प्रभावी है। चूहे की त्वचा पर डाई और पानी का मिश्रण रगड़ कर शोधकर्ता रक्त वाहिकाओं और अंगों को विस्तार पूर्वक देख सकते हैं और यहाँ तक कि वे आप देखते हैं कि परीक्षण से गुजर रहे हैं। जानवर के पाचन तंत्र की मांसपेशियों का निरीक्षण भी कर सकते हैं। प्रयोग के बाद डाई को धोया या फिर धोया जा सकता है और जिससे त्वचा फिर से अपारदर्शी हो जाती है और शरीर में प्रवेश करने वाली डाई अंततः बाहर निकाल निकल जाती है। और मानव त्वचा एक चूहे की तुलना में लगभग दस गुना मोटी है, इसलिए अभी यह स्पष्ट नहीं है कि क्या मनुष्य पर भी यह विधि काम करेगी। शोधकर्ता यह पता लगा रहे हैं। अच्छी बात है, लगाइए। ये टिप्पणियां रहती हैं, पढ़ना हुआ कर तो पढ़ सकते हैं आप लोग। ये आप देखिए सवालों के घेरे में रचनात्मक स्वतंत्रता। ये आप देखिए वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में अंतिम सप्ताह में काठमांडू से दिल्ली आ रहे इंडियन एयरलाइंस के विमान आईसी 814 को आतंकवादियों ने हाईजैक कर ली और उसे अफगानिस्तान के कंधार ले गए थे। आतंकियों ने भारत की जेलों में बंद कई दुर्दांत आतंकियों को रिहा करने की शर्त रखी और जिसे विमान यात्रियों की सुरक्षित रिहाई के लिए भारत सरकार को मानना भी पड़ा। अब इस पर एक वेब सीरीज बनाई गई जिसमें अनेक तथ्यों से छेड़छाड़ की गई है, इसलिए इतिहास को बिगाड़ना ही कहा जाएगा। इसे देख लीजिए। एक और बात बताऊं आपको कि आजकल आप देखते हैं कि निष्पक्ष कुछ नहीं है, ये भी आप लोग जानते हैं, क्योंकि क्या रहता है ना, कई बार आप देखते हैं कि ऐसे व्यक्ति के द्वारा वो आर्टिकल लिखा जाता है जिसका किसी पार्टी की तरफ झुकाव रहता है, फिर आप देखते हैं दूसरी पार्टी की तरफ झुकाव रहता है, वो दूसरी तरह का आर्टिकल लिखता है। तो थोड़ी अपनी भी सोच आप लोग रखा करिएगा। चलिए इसे देख लेते हैं हम लोग। इनके क्या है, अनंत विजय के द्वारा लिखा गया है और इन्हें आप देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ झुकाव वाला माना जाता है पत्रकार, क्योंकि इनके बार कई बार आप देखिए इस तरह की जो बात कहते हैं ना तो उससे देख कर भी लगता है। हिंदी में एक कहावत बेहद लोकप्रिय है कि पूत के पांव पालने में ही दिख जाते हैं, मतलब है कि आरंभ से ही भविष्य का अनुमान हो जाता है। नेटफ्लिक्स पर हाल ही में अनुभव सिन्हा निर्देशित एक वेब सीरीज आई आईसी आठ कंधार हाईजैक। यह वेब सीरीज शुरू होती है तो नेपथ्य से आवाज आती है कि काठमांडू से हाई विमान हाईजैक हो गया। आगे यह सवाल पूछा जाता है किसने किया, यह हाईजैक क्यों किया, और यह सब भी पता करना था। नेपथ्य की यह आवाज चलती रहती है। इतना पेचीदा था कि यह सब की सात दिन लग गए। क्यों लग गए सात दिन और क्या क्या हुआ उन सात दिनों में। इसके बाद कहानी आरंभ होती है उन सात दिनों की, हाईजैक से लेकर विमान में सवार लोगों के हिंदुस्तान पहुंचने तक। और अंत में फिर वही आवाज पर्दे पर गूंजती कि कंधार में केवल एक अधूरी कड़ी छूट गई। अधूरी कड़ी वह सत्रह किलो आरडीएक्स। तालिबान के कहने पर हाईजैकर्स ने वह बैग हमारे प्लेन में से निकलवाया। आगे बताया जाता है कि उस रात ओसामा बिन लादेन के घर तरनक किला में पांच हाईजैकर्स और तीनों आतंकवादियों के वापस आने पर जश्न का इंतजाम था और इस हाईजैकर्स का आईएसआई से इतना काम कम संबंध था, उन्हें इस जश्न में शामिल होने से रोक दिया गया। हाईजैक हाईजैक खत्म हुआ पर ये तीनों छोड़ दिए गए आतंकवादी ना जाने आज तक कितने मासूम मौतों और हादसों के जिम्मेदार हैं। इसके बाद आप देखते हैं कि संसद पर हमला, डैनियल पर्ल की गला रेत कर हत्या, मुंबई पर आतंकी हमला, पुलवामा की घटना का उल्लेख किया गया और परोक्ष रूप से यह संकेत किया जाता है कि अगर ये तीनों आतंकवादी नहीं छोड़े गए होते तो आतंकी आतंकवादी घटनाएं ना होती। वेब सीरीज के आरंभ में पूछे गए प्रश्न कि हाईजैक किसने किया और अंत में दिए उत्तर को मिलाकर देखें तो वेब सीरीज निर्माण की मंशा साफ हो जाती है। उत्तर है कि इस हाईजैक में पाकिस्तान की बदनाम खुफिया एजेंसी का हाथ नहीं था या फिर बहुत कम था। हाईजैक के हाईजैक के बाद इस समय के गृह मंत्री उस समय के लाल कृष्ण आडवाणी ने संसद में 6 जनवरी सन 2000 को एक बयान दिया और इस बयान में यह कहा गया कि हाईजैक की जांच करने में जुटी एजेंसी और मुंबई पुलिस ने चार आईएसआई के कोऑपरेटिव को पकड़ा था। ये चारों इंडियन एयरलाइंस के हाईजैकर्स के लिए सपोर्ट सेल की तरह काम कर रहे थे। इन चारों आतंकवादियों ने आतंकवादियों ने पूछताछ में यह भी बात स्वीकार की आई सी 814 की हाईजैक की योजना आईएसआई ने बनाई थी और उसने आतंकवादी संगठन हरकत उल अंसार के माध्यम से इसको अंजाम दिया था। पांचों हाईजैकर्स पाकिस्तानी थे। हरकत उल अंसार पाकिस्तान के रावलपिंडी का एक कट्टरपंथी संगठन था जिसे उन्नीस में अमेरिका ने आतंकवादी संगठन घोषित किया। उसके बाद इस संगठन ने अपना नाम बदलकर हरकत उल मुजाहिदीन कर लिया था। संसद में दिए इस बयान के अगले दिन पाकिस्तान के अखबारों में यह समाचार भी प्रकाशित हुआ था कि भारत ने जिन तीन आतंकवादियों को छोड़ा था वे कराची में देखे गए थे। इसके अलावा अलावा भी कई घटनाएं इस समय उस समय घटी थी और जिससे यह स्पष्ट होता है कि आप देखिए आईसी 814 के हाईजैक को पाकिस्तान की सरपरस्ती में अंजाम दिया गया था। पाकिस्तान में मसूद अजहर के भाषण में कहा कहा था कि मैं यहाँ आपको यह बताने के लिए आया हूँ कि मुसलमान तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि अमेरिका और भारत को बर्बाद ना कर दें। इतने साक्ष्यों के बावजूद इस वेब सीरीज की कहानी में आईएसआई की भूमिका के के नकार का क्या कारण हो सकता है, इसके बारे में निर्देशक को बताना चाहिए। यह सिनेमेटिक क्रिएटिव फ्रीडम नहीं बल्कि कुछ और प्रतीत होता है।
और जिस तरह पूरे सीरीज़ में घटनाक्रम को दिखाया गया वह भी इस परिस्थिति, स्थितियों के बारे में अल्प ज्ञान पर आधारित प्रतीत होता है। ऐसा लगता है कि निर्देशक को इस बात का भान ही नहीं है कि समाचार पत्रों में किस तरह काम होता है या मंत्रालयों में संकट के समय किस प्रकार से योजनाएँ बनाई जाती। कंधार एयरपोर्ट पर हाईजेकर से बातचीत के प्रसंग को जिस तरह से दिखाया गया वह फूहड़ता की श्रेणी में आता है। आतंकियों और अधिकारियों के संवाद से ऐसा लगता है कि है नहीं कि कोई देश इतने बड़े संकट से गुजर रहा है। कुछ घटनाओं को तो बेहद मामूली दर्शाया गया, जैसे विमान में मौजूद एक लाल बैग के बारे में फ़िल्म निर्देशक ने थोड़ी मेहनत की होती की होती और आप देखते हैं कि इस्लामाबाद से कंधार भेजे गए भारतीय राजनयिक ए आर घनश्याम की डिस्पैच को पढ़ लिया होता तो संभवतः लाल बैग से जुड़ी जानकारी उनको मिलती और वह आईएसआई की को क्लीन चिट देने की रचनात्मक स्वतंत्रता लेने का दुस्साहस नहीं कर पाते। और 31 आप देखेंगे 31 दिसंबर, ये आप देखिए 31 दिसंबर की रात की घटना का बयान, ये आप देखते हैं कि बयान करते हुए घनश्याम लिखते हैं कि रात नौ बजे के करीब कैप्टन सूरी लाउंस में आए और बताया कि तालिबान आईसी 814 के में ईंधन भरने में जानबूझकर देरी कर रहा है। वह हाईजैकर्स का लाल बैग ढूंढ रहे हैं। घनश्याम तुरंत तालिबान सरकार के मंत्री मुतविक मुतवक्किल जो उस समय तक एयरपोर्ट पर ही थे और उन्हें सारी बातें बताते हैं। और थोड़ी देर बाद जब घनश्याम विमान के पास पहुँचते हैं तो देखते हैं कि मुतवक्किल की लाल रंग की पजेरो कार विमान के पास खड़ी थी। गाड़ी की हेडलाइन ऑन करके विमान से कुछ खोजा जा रहा था। कुछ लोग लाल बैग के को गाड़ी के पास ले जा रहे थे और फिर थोड़ी देर में उसे वापस लाकर विमान में रख रहे थे। वहाँ काम कर रहे एक वर्कर ने बताया कि असली लाल बैग मिल गया था और इसमें पाँच हैंड ग्रेनेड रखे थे, लेकिन कहानी इससे गहरी थी। उस लाल बैग में हाईजैकर्स के पाकिस्तानी पासपोर्ट भी थे, जिसमें उनका नाम पता दर्ज था। ये आईएसआई के हुक्म पर मुतवक्किल ने अपनी निगरानी में उस बैग को न केवल खोजा बल्कि उसे अपने साथ ले गए। इसके बाद ही विमान के कैप्टन को विमान उड़ाने की अनुमति मिल सकी। विमान अगले दिन सुबह कंधार से उड़ सका। और आप देखते हैं कि यहाँ भी स्पष्ट है कि आईएसआई का इस हाईजैकिंग से कितना गहरा संबंध था। दरअसल वह गुनाह का कोई निशान नहीं छोड़ना चाहता था। कंधार एयरपोर्ट की गतिविधियों पर पूरी तरह से आईएसआई का नियंत्रण था। भारत सरकार के उस समय के विदेश मंत्री जसवंत सिंह जब अफगानिस्तान जा रहे थे तो उन्होंने मुतवक्किल से फोन पर कहा था कि वह मुल्ला उमर से मिलना चाहते हैं। पहले तो उसने कहा कहा कह दी। थोड़ी देर में आईएसआई के अपने अकाओं से बात करने के बाद जसवंत सिंह को मान मना कर दिया। इस वेब सीरीज़ पर विवाद हुआ। नेटफ्लिक्स की प्रतिनिधि मंत्रालय में तलब हुई और मंत्रालय ने डिस्क्लेमर लगाने से को कहा, वह लगा भी दिया गया। ना तो कम, कमेंट्री बदली गई और ना ही वे दृश्य सुधारे गए जिसमें आईएसआई को क्लीन चिट दी गई। इतिहास ऐसे ही बिगाड़ा जाता है। यह मामला आतंकियों के नाम का नहीं बल्कि उनके आकाओं को बचाने का लगता है। चलिए, तो ये लिखे जा रहा है अनंत विजय के द्वारा।
ये आप देखिए पहले से कायम है लेटरल एंट्री, इस पर तंज का सजा। लेटरल एंट्री यानी कि UPSC में पीछे साइड से भर्ती कर लेना, ठीक है, बिना परीक्षा दिए। ये किताबें हैं, ये आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ डाल देता हूँ, तो वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड भी कर लिया करिएगा। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज के newspaper की कहानी खत्म होती है। आज संडे है तो आज रात नौ बजे जरूर आप लोग मिला करिएगा और हम लोग खूब बातें करेंगे। आपके जो सवाल होंगे, जो सुझाव होंगे, उन पर भी बातें की जाएंगी। धन्यवाद।